वेल्कम टू प्राइम एजुकेशन इन तीस वीडियो लेक्चर वी विल डिस्कस बाउट टू इंपोर्टेंट इंटरस्टेट मीबोर एंड लिबोर इन दोनों चीजों को समझाने से पहले में कुछ चीजे और के लिए करना चाहूंगा आपको आपने भी मोनेटरी पॉलिशी के बारे में पढ़ा होगा वहाँ पर देखा होगा रेपोरेट के बारे में या फिर रिवर्स रेपोरेट के बारे में एमेस्ट के बारे में ये लेंडिंग और बोरोईंग की इंटरस्रेट थी और कमर्सिल बैंकों के बीच में थोड़ा सा इ कषूर से प्राइब करना हो कोई बोरेंग और लेंडिंघ करना हो तो वह किस इंटरस्ट टेट पर करेंगे या तो किसिंद्थ के योडियािक्डन से बाहर से management तो मीबोर से start करते हैं मीबोर क्या होती है आपके exam में पहला equation यह frame किया जाता है आपसे ज्यादर deeply चीजें नहीं पूची जाती है मैं थोड़े सी deeply भी बात करूंँ आपसे पहला question यह frame किया जाता है in मीबोर R stand for R का मतलब बताएं मीबोर के अंदर in मीबोर O stand for तो चलिए इस acronym की फुल फॉरम देखते हैं मॉंबई Interbank Offered Rate बिल्कुल सिंबल है मॉंबई Interbank Offered Rate यह है वह interest की short term rate है जिस पर इंडिया के अंदर सभी commercial bank एक दूसरे से लेंदेन करते हैं it is a rate at which bank borrow short term loans from one another in India यानि कि मालो access bank को HDI से loan लेना हो तो किस interest rate पर लेंगे मीबोर पर लेंगे या SBI को HDPC bank को loan provide कराना है तो किस interest rate पर प्रवाइड करवाएंगे मीबोर interest rate पर प्रवाइड कराएंगे अब यह calculate कौन करता है यह calculate करता है NSC national stock exchange और यह calculate किस तरह से की जाती है NSC के दवारा देखिए सभी bank को से एक quotation मंगवाई जाती है लगबग 30 banks होते हैं जो major bank इंडिया के अंदर private sector के हों चाहे public sector के हों चाहे foreign bank भी हो यानि कि जो major leading banks होते हैं इंडिया के अंदर 30 से quotation मंगवाई जाती है प्लस इसमें आपके primary dealers भी रहते हैं वो सभी मिलकर अपनी quotation देते हैं कि हम किस interest rate पर loan provide करने के लिए तयार हैं सभी अपनी interest rate बताएंगे तो सभी को add करके सभी का sum करके और total से divide कर दीजाएगा जो interest rate निकलके आएगी वही हमारी क्या होगी मीबोर होगी एक चीज इसमें ध्यान रखने वाली क्या है कि जो highest quotation आएगी हमारे पास और एक lowest quotation आएगी उसको skip कर दिया जाता है यानि कि जो सभ से highest interest rate होगी और lowest interest rate होगी उनको हटा दिया जाता है और बाकि कि जो interest rate हमारे पास quotation के रूम में आती है यानि कि NSE के पास quotation के रूम में आती है उनको sum करके total से divide कर दिया जाता है जो interest rate निकलके सामने आएगी वही कहलाएगी इतनी deeply आपसे नहीं पुझा जाएगा बस दो ही चीज़ पुझी जा सकती है या तो मीबोर किसके तवारा calculate की जाती है या फिर मीबोर किसके लिए stand करती है यानि कि मीबोर की full forum क्या है और यह daily basis पर calculate की जाती है यानि कि इसके जो values होती है daily change होती है daily NSE इसको update करती है तो मी language में यह समझिए मीबोर वह है interest की एक short term rate है जिस पर इंडिया के अंदर जितने भी financial institutions है एक दूसरे को landing करते है या borrow करते है एक दूसरे से clear है आगे चलते है इससे बड़ी level की ठीक है लीबोर लीबोर क्या है international level की interest rate है ठीक है लेंडिंग और borrowing की तो इस acronym की full forum देखते है क् इंडर इंटर बैंक ऊफर डेट है ये एक international level की interest rate है जिस पर around the world जितने भी financial institutions है या banks है जो एक दूसरे से international level पर lending करते हैं या borrow करते है ठीक है लीबोर इस दा average interest rate at which major banks around the world borrow each other for a short term loan यानि कि यह भी क्या है, एक average interest rate है, average interest rate इसमें भी जो top 18 banks होते हैं, around the world, ठीक है, उनसे quotation मंगवाई जाती है, और जितने भी quotation आएंगे, उनको total करके, total करके, और उनसे total से divide कर दिया जाएगा, ठीक है, तो तब जो average rate निकल के आएगी, उसको हम क्या कहेंगे, लीबोर कहेंगे, इसमें कोई भी, यहां से इस rate पर loan ले सकता है, जैसे यहां पर भी highest value आएगी, और lowest value आएगी, उसको skip कर दिया जाएगा, बाकी को add करके divide कर दिया यह किसके द्वारा publish की जाती है, यह की जाती है, intercontinental exchange के द्वारा, वो around 11.30 am, यानि कि यह time कहागा है, इंडिया का नहीं है, यह लंदन का है, लंदन के time की according, इसको publish कर दिया जाता है, intercontinental exchange के द्वारा लीबोर रेट पर किन क्रंशी में लेंदेन किया जा सकता है वो है US dollar, euro, great britain pond, Japanese yen और franc, Swiss की है franc, इन क्रंशी में लेंदेन किया जा सकता है किस time period के अंदर, यानि किसके अंदर maturity period क्या रहेगी, किसके अंदर maturity period रहेगी, 7 maturity period होंगे हमारे पास, आप overnight के लिए landing कर सकते हैं, ठीक है, या आप borrowing कर सकते हैं, overnight यानि कि 24 hour, one day, ठीक है, one week के लिए कर सकते हैं, one month, two month, three month, six month, और maximum 12 month के लिए जब मैं आपको ये कहता हूँ, कभी भी short term, short term का meaning ही क्या होता है, up to one year, up to one year, एक साल तक के लिए किसी भी level पर आप borrowing या landing कर सकते हैं, लेबोर पर, ये किस level की है, ये international level की है, अगर maturity period की बात करूँ, मैं मीबोर के अंदर, मीबोर के अंदर maturity period क्या रहेगी, इसके अंदर भी same रहेगी, overnight, ठीक है, एक रात के लिए, 24 hour के लिए, अगर landing या borrowing करनी है, या फिर आपको 14 days के लिए, या one month के लिए, या three month के लिए, इसके अंदर यही maturity period है, एक, तो, तीन, चार, चार maturity period होती हैं इसके अंदर, अब आप से इसके अंदर exam में बस यही चीज़े पूश security period है, तो answer क्या होगा, 7, यानि कि total मिला कर, कितनी interest rates बन जाती है, कितनी interest rates बन जाती है, लिए, यानि कि 5 into 7, is equal to 35 interest rates, publish की जाती है, और ये भी daily basis पर calculate की जाती है, तो आज हमने लिए लिए, मीबोर के बारे में जाना, इससे उपर का level में आपके exam में नहीं पूचा जाता है चाहे हो RPA grade B का हो, HBI हो, या IVPS के तुरू कोई भी exam हो, ठीक है, आपको ये चीज़े ध्यान रखनी है, आज के लिए इतना ही, thank you